हे गाइस, welcome है मेरे shivpachauri यूट्यूब चैनल में। आज ही मैंने मैंने बनाया चावल का बहुत ही बेहतरीन नाश्ता। तो चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये मैंने लिया एक कटोरी चावल और एक कटोरी बेसन है मेरा थोड़ा सा, और ये प्याज थोड़े से, शिमला मिर्च और गाजर और दो तीन हरी मिर्ची और एक कटोरी, आधा कटोरी मटर, एक आलू जिसे मैंने चॉप कर लिया है। और गाइस ये बर्तन छोटा पड़ गया तो मैं दूसरे बर्तन में ट्रांसपेरेंस कर लूँगी इसे। अब इसमें डालेंगे मसाले। एक चम्मच मैंने डाला है लाल मिर्ची, एक चम्मच जीरा, थोड़ा सा नमक। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे गाइस, क्योंकि चावल हमारे पहले से गीले हुए हैं, उबले हुए हैं तो चावल गीले हैं, इसलिए पानी नहीं डालेंगे। ऐसे ही मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से। अब हम एक कटोरी में तेल लेंगे और हाथ पे लगाएँ, जिससे चावल और वो बेसन चिपके नहीं हाथ में, नहीं तो गाइस हाथ पे चिपकेगा। और इसके हम गोल गोल चकली स्टाइल में बनाएंगे। इस तरीके से हम दबा के अच्छे से प्रेस करके इसे बनाएंगे गोल गोल, थोड़ा सा तेल की सहायता से। अगर तेल नहीं लगाएंगे तो हाथ पे चिपकेगा और बनेगा नहीं अच्छे से। इस तरह से हम बना लेंगे सभी को। गाइस मेरी वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और कमेंट ज़रूर करना, और मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना। इसी तरह से हम सभी को बना लेंगे। अब हम ऑयल देखेंगे अपना, ऑयल हमारा बिल्कुल गर्म हो चुका है। हम सभी को एक एक करके डाल देंगे इसमें। गाइस आप इसको हरी चटनी या सॉस के साथ में खाएंगे, बहुत ही मज़ेदार लगेगी ये रेसिपी, एक बार ज़रूर बनाएं। इसी तरह से हम बाकियों को बना लेंगे, बना के रख लेंगे एक प्लेट में। अब इनको हम पलटेंगे अच्छे से। हल्का गोल्डन ब्राउन होने देंगे इसे, अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगा। अच्छे से सिकने देंगे।
गैस में जो सब्जियाँ डली हैं उन्हीं का टेस्ट आएगा बहुत अच्छे से और ये बढ़िया से क्रिस्पी हो जाएंगी सब्ज़ी। मटर और आलू एकदम क्रंची क्रिस्पी हो गए हैं, इसलिए बहुत ही टेस्ट आएगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसी तरह हम बाकियों को सेक लेंगे ऐसे ही। अच्छे से इन्हीं को, बाकियों को सबको सेक लेंगे। ये देखिए हमारे बनके हो गए रेडी। वीडियो पसंद आए तो ये लाइक करना। Thank you for watching, bye.